हेलो फ्रेंड्स वल्केम बैक टो आवर चैनल शेफिमरान किचन्स आज हम बनाने जा रहे हैं क्रिप्सी लच्छेदार गोबी के पकोड़े तो फिर चलिए शिरू करते हैं मैं यहाँ पर छोटे साइस की गोबी लिया हूँ और उसको कट कर लेंगे जैसे आप घर पे कट करते हैं सबसी बनाने के लिए है फिर हम मीडियम साइस की प्यास लेंगे और उसको स्लाइसस में कट कर लेंगे फिर दो हरी मिर्ची लेंगे और उसको अच्छे से बारिक काट और इट कर दिएगे इसमेन और जिंजर गालिक पेस्ट हाफ टीस्पोन अब आध करेंगे टू टीस्पोन चावल का हटा और टू टीस्पोन मेदे का हटा अब इसको mix करके थोड़ी देर के लिए रख देंगे मैं यहाँ ठोड़ा पानी अट करूँगा अगर आपको ज़रूरत है तो ही आप अट करिए मैरी निशन के बाद गोबी अपना पानी छोड़ने लगता है इसलिए अगर आपको ज़रूरत है तो ही पानी आट करें तेल अच्छे से गरम हो चुका है मीडियम फ्लेम पर पांच से दस मिनट तक डिफ फ्राइ करेंगे आपने अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बेटन को दबा दीए ताके मेरे आने वली हर रेसिप आप तक पहुंचते रहे अब इसको पल्ठा कर दूसरी सेट भी डिफ फ्राइ करेंगे पांच मिनट के लिए ये लीजिए क्रिपसी लचेदार गोबी के पकोड़े रेडी है अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आही हो तो लाइक करना ना भूलिए और कमेंट करके बताएए नेक्स्ट रसीपी आप कौन सी देखना चाहते है